होता है है इस योग को अगर जीवन में धारन कर लेंगे तो सहजी आपस में मेल और प्रिम हो जाएगा क्योंकि विवाद कहा होता है विवाद क्यों होता है अहं का टकराव होता है हम लोग विकारों के सिकार होते है जब भीतर में क्रोध उपजता है काम उपजता है लोग उपजता है इर्शया की भाव ने आती है तो क्या होता है आपस में लोग विवाद करते हैं अगर हमारे अंदर में नोहंकार हो ना किसी तरह का क्रोध भाव हो ना ग्लोध हो मोह हो इडश्या हो द्विस हो तो मेल होगा कि नहीं होगा ना बोलिये ना मोह होगा मेल तुड़े बाई बाई में कुछ मर्चिशन चरी प्रमजी महराज कहते थे कि दो भाई थे आपस में बहुत मेल था यह योग देखिये केवल मोक्षी नहीं देता है जीवन में भी आपको सुखमय जीवन देता है जीवत ही करो आसा जीते जी मुक्ती जीते जी दुखों से छुटी जीते जी स्वर्ग की अनुभूती जीते जी पर्मानंद की अनुभूती ये योग देता है स्वामी रामतिर्थ कहते थे जब तक तुम अंदकार में रहते हो किसी से आपका इस्थाई मेल नहीं हो सिकता ठीक है स्वामी रामतिर्थ की पुष्टक में लिखा है आख बंद करने पड़ जो गोर अंदकार देखते हो इस अम्दकार में रहते हुए आज थाई मेल आपका किसी से नहीं होगा आकासी बिजली जैसे चमक करके समापत हो जाती है दाम इने दमकी रहे घनम आहीं वैसे ही ये संसार में किसी से भी आपका मेल हो वो ठीकेगा नहीं वो थिर नहीं होगा प्रे बिस्तिर नहीं होगा भाई चारा बिस्तिर नहीं होगी अगर मेल अगर चाहते हो तो वो कहते हैं स्वामी राम तिर्थ के अंदकार के पार जाओ मतलब विकार हो तो हो जाओ अंदकार में विकार होता है काम क्रूद लोग मोह सब की प्रवलता रहती है अंदकार में और जिनके हिर्दे ऐसे अंदकारों से विकारों से भरा है वो तो स्वार्थ में इडश्या में नाना प्रकार के विकारों के कारण कहीं भी स्थिर प्रेम वो नहीं कर सकता है निस्वार्थ वो नहीं हो सकता है यह टो संचार में कुछ अंच्राइ centers कहते थे दो भाई थे बहुत प्रेम था जो नो कमा devo looking वह मालता च्षेर्टिक सब कमा के बड़े भाई कोद्थै था आप अब बड़े भाई भी आज तक पुणी इमानदाली से दोनों के लिए काम कर रहे थे जो कुछ भी खड़िदना है दोनों के लिए कहीं एक पैसे की देमानी नहीं करते थे एक दिन बड़े भाई खेत से एक गन्ना तुड़ करके एक तुड़ करके ला रहे थे घर तो दोनों भाई को एक एक लड़के थे चोटा भाई चाट पे कड़ा था बड़ा भाई गन्ना लेके आ रहा था आप दोनों के बच्चे लगबग दो साल के अंतर पर थे उम्रों दोनों दोड करके गए गन्ना मांगने तो बड़े भाई ने गन्ने को दो भाग किया दो को देना है तो गन्य का जो जड़ भाग होता है वो मीठा होता है और जो उपर का हिसा होता है छीप जिसको कहते है वो फीका होता है तो उन्होंने बड़े भाई ने क्या किया कि गन्ने को जब तोड़ा तो दाहेने हाथ में जड़ भाग था अब बाएं हाथ में छी लेकिन भातिजा था बाईं और खड़ा बेटा था दाहें और खड़ा तो जड़ भाग भातिजे के तरब था और छी भाग बेटे के तरब तो उसने क्या किया बड़े भाई ने कि अपने हाथ को ऐसे करके दे दिया इस तरह से कर दिया सुनिए गा ध्यान से सुनिजिए छोटा भाई नीचे उतरा बड़ा भाई दर्वाजे पर आया और कहा कि अभी इसी छंड बटवारा हो जाना चाहिए कहा क्यों क्या हो गया आज तक तुमने जो कुछ किया हमने जो कमाया इमांदारी से एक पैसे का हिसाब देता हूं दिकास किया हूं कहा कि अब तक नहीं हुआ लेकिन अब आगे हो सकता है कहा कैसे कहा आप हमको ये गनित समझा दिजिए कि आपने हाते से क्यों किया हाँ तेसे क्यों किया कहा हमसे गलती हो दे कहा अगर एक गन्य में आप बेटा और भक्तिजा का भेद कर सकते हैं तो आगे आप कुछ भी कर सकते हैं इसलिए बटवारा हो जाना चाहिए आप द्रिश्टी आपकी बदल रही है एक बड़े महापुरुस हुए संत ग्यानेश्वर दक्षिन भारत में महाराष्ट बाल संत थे जन्जाद संत थे इतने श्रिष्ट महापुरुस हुए अद्वेट सर्व खल्विदं ब्रह्म सब जीव मात्र में ब्रह्म दर्शन करने वाले वो काते थे ब्रह्मन कुल में जन्म हुआ था लेकिन दक्षिन भारत में जाती वाद इतना पहले तो सब जगई था लेकिन उधर इतना प्रखर था चुआ जुद की भावना लेकिन संत ग्यानेश्वर नहीं मान थे सबको गले लगाना सबके घर में खाना जिसके कारण जाती के लोग ही बहुत विरोद्की हो था एक बार एक भेंश जा रहे थे कुछ ब्रामल लोग थे उन्होंने कहा कि तुम कहते हो कि नाम रूप कालपनीक है सब में एक ही तत्व है ब्रह्म तत्व है तत्व सत्य है और शरीर जो है वो कालपनीक है जड़ है परिवर्तन सील है तत्व की दरिष्टी से सब एक है तुम कहते हो कोई भेद नहीं है भगवान क्रिश्न है वो सब में संभाव रखते हैं संदर्शी होते हैं सब में एक ही ब्रह्म को देखते हैं तो वो कहते थे सब ब्रह्म के ही प्रकटी करण हैं इसलिए भेद्रिष्टी पाप है क्या है उच नीच का भाव रखना पाप है तो एक भेंज आ रही थी तो कहा कि ये ज्ञानेश्वर ही है तो ये भेंज भी ज्ञानेश्वर है संथ ज्ञानेश्वर ने कहा समझ जगत ज्ञानेश्वर है अर्थात एक ही है ब्रह्म ही है दो लाठी कस के कहा अगर भेश को मारे के तो तुम्हारा पीठ पटना चाहिए कहां भेश को दो डंडा कसके मारा गया भेश को कुछ नहीं हुआ ज्ञानेश्वर के पीठ पट गए सुचे इतने महान जन्जात योगी थे संत ग्यानेस्वर। उस गीता के पाला स्लोथ सुनिए, जाह से सुरू होता है गीता, धर्म छेत्रे कुरुग छेत्रे समवेता यूत सवह, मामका पांडवस्य वाकिम कुर्वत संजे, मेरे और पांडू के पुत्रों ने क्या किया है संजय मुझे बताओ धृत्राष्ट पूछ राया संजय से जो हस्तिनापुर में बेदव्यास की दी हुई दिप्य दृष्टी से सब कुछ साब साब देख करके और उनको कोमेंटरी सुना रहा है देखिए ध्यान से सुनेगा जड़ा सबी चुकने वजे ग्यानेस्वर करते हैं सारी महाभारत इसी स्लोक में सारी महाभारत सारा युद लड़ाई जगड़ा द्रोपदी का चीर हरन राज अग्यादवास जो कुछ भी हुआ है पांडवों के साथ सारा का सारा विवाद इसी स्लोक में चीपा हुआ है संतिक्याने स्वर करते हैं कि स्लोक में माम का पांडवस्चे मेरे और पांडू के पुत्र में दित्रास्त को दुर्योधन अपना पुत्र दिख रा है अयुदिस्थिर अपने भाई का पुत्र दिखता है और मेरा पुत्र मेर मोड तोड़ते माया मेरा पुत्र का जो मोह है उस मोह ने उसको ऐसा पुत्र का मोह मेरा पुत्र मेरा पुत्र ये मोह उसको ऐसा अंधा कर दिया है ऐसा अंधा कर दिया धित्रास्ट को कि उस मोह की बंदि हुई पट्टी उसको युदिस्थिर का कोई गुन देखने ने देता था पांडव गुन के खजाने थे लेकिन धेत्रास्ट को पांडव में गुन दिखाई ने देता था अधुर्योदन, नाम्नी दुर्योदन और कांभी दुर्योदन दुस्ट था लेकिन पूत्र के मोह में अपने पूत्र की दुस्टता उसे दिखाई नहीं दे दे थे और इतना मोह ग्रस्ट था कि भड़ी सभा में पूत्र अपनी ही भाई के भाई की तो वो बहुत थी ना कौन दुरुपदी नंगा करने के लिए आदेश दे रहा है अब वो राजा थे एक बार कहा देते कि नहीं यह नहीं होगा तो यह है उसी समय बात खत्म हो जाते है दुरुद्धन के आदेश का वहां कोई आट नहीं रहता उस राजा के आदेश के सामने और पिर वो कुछ कर भी नहीं सेकता था क्योंकि भिश्म के राजा के तरब से खड़े हो जाते द्रोणाचाल खड़े हो जाते और मजबूर हो करके द्रोपदी का चीज हरन दूने जाता लेकिन इतना बड़ा उसको मोह था कितना बड़ा पाप उसका पुत्र कर रहा था लेकिन तब भी उसको दिखाई नहीं दे रहा था इसलिए बेदव्यास ने उससे फटका रहा था कि तुम्हारी ये जो अंधी आख है न इससे हस्तिनापूर को कोई दिकत नहीं होगी ये बेदपी तुम गाशन पर हो अंधे हो तुम स्वयं तुम चल नहीं पाते हो राजा को राज की रक्षा का भार होता है लेकिन तुम अपने अकेले चलने की इस्तिती में नहीं हो राष्ता दिखाने के लिए तुझे साराची तब भी सहस्तिनापूर को कोई ख़तरा नहीं है क्योंकि भीष्म जैसे अपांडवों जैसे भीर से ये राज सुरक्षित है इसलिए धित्राष्ट कोई ख़तरा नहीं है लेकिन तुम ने जो अपने विबे की आख पड़ी हो जो मो की पट्टी बन रखी है पुत्र मो की ये इस्तिनापूर के लिए बिनास का कारण होगा बिनास का कारण होगा तो हमारे जीवन में सारे विकार ये मो मो सकल ब्याधि अग्यानता मो कार्थ क्या होता अग्यानता और अग्यानता कहां होती है बंद अंधेरे कमरे में रसी को देख करके आपको साप सा ब्रम होता है कि नहीं और आप डरते हैं कि नहीं डरते हैं रात को आप प्रकास अगर है तो यहां किसी रसी को देख करके साप लगेगा वह इसलिए जब तक आप अंध्यकार में रहेंगे आख बंद की ये करके जब तक आपके अंदर में अंधेरा दिख रहा है तब तक आप विकार ग्रस्त रहेंगे आप से भूल चुक होती रहेगी इस नगरी में तिमिर समाना भूल बरम हर बार कोई न कोई भूल होती रहेगी उसका पल आपको नरक और दुख के रूप में अपचस के रूप में आपको भोगना ही पड़ेगा खोज करो अंतर उजी आरी छोड़ चलो नव द्वार खोजी आप अपने अंदर में प्रकास और नव द्वार में उपरूट जाएए नव द्वार से उपरूट के दसम द्वार में जाएए अंतर प्रकास पाईए कुछ पाद मरची संसेवी प्रमजी महाराज कहते थे कि जैसे रात में दीपक जलाते हो तो कीड़े फटंगे आते हैं उसमें जल करके खत्म हो जाते हैं उसी तरह जब अपने अंदर में प्रकास का दिया जलता है तो काम, क्रोधादी, बिकार जो हैं ये कीड़े फतिंगे उसमें आकर के जल जाते हैं और हमारा हर्दे पवित्र हो जाते हैं आप लोगोंने सुना होगा, संत के रूप में बड़ी प्रसिधी जिनोंने पाई थी, दुर्भाग से आज वो जेल में, आसाराम बप, कुपा गात आसराम आये थे, तो महर्ची संत से भी जी महारा आये, बाद में भी आये थे, पुझाचार स्री के समय में भी आये थे, पु तो इनके समय में जब वो पुझाची महाराज के समय में जब आये थे, मैं भी था, तो उन्होंने कुछ बात के कमरे में जाकर के कहा, आपके कमरे का वातावरन तो बड़ा सांत है, अगर आप देशी गाय का घी, देशी गाय के दूद का जो घी होता है, उसके दिया जलाए तो यह कमरे का वातावरन और मोई जाये मैं खया पूझाची मराज ने कहा कि बाहर घी के दिया जलाकर कमरे का वातावरन साधू सुद्ध में करता Here val sponsors साधू के द लेमें दिया जलना चाहिए हेरदए में दिया जलना चाहिए तो फीतर का वातावरण सुद्ध हो जाएगा औ जान बैठते हैं जो कुछ गंदी दे नहीं तो भी वास सुवास क्योंकि अंदर में कोई विकार ही नहीं है जो भी उसके सदीर से उत्रजित हो रही है आभा वह सात्मिक आभा है उस आभा में आप आएंगे तो सहज सांति आपको प्राप्त हो जाएगी मार्शी रमन बिना बोले दुनिया में फेल गए तो उन्होंने कहा इन्होंने कहा कि कभिर साव ने कहा अपने घट दिया ना बारूरे नाम का तिल सुरत के बाती ब्रह्म अगिन उदगार यह अपने में दिया जला योग यह है एक दृष्ठी करी समसरी जाने योगी कहीं सोई अभी सुनें थे ना योग का पाठ हुआ अंतर अंतर प्रकास हो जाएगा अंतर प्रकास में विकार मढ़ जाएंगे निर्विकार जब आप हो जाएंगे तो संसार से निष्वार्थ प्रेम कर सकेंगे निर्विकार व्यक्ति ही संसार के प्रति निर्विकार प्रेम कर सकता है ए तु रहित जगजुको प्रिकारी तुम तुम्हार सेवक असुरा प्रमात्मा के जो जानने वाले होते हैं विकार मुत्व सट विकार जित अनक अकामा अचल अकिंचन सुचि सुगदामा कामक्रोध लोब मोह मद मात्सरिय छे विकारों को जीते हुए संसार की कामनाओं से मुत्व होते हैं वे अपने आप में सुख के धाम होते हैं आप लोग बद्री धाम, केदार धाम, कोण-कोण धाम, बेदनात धाम, जगनात पुरिय और कोण धाम है जी गंगोत्री धाम, यमनोत्री धाम बहुत सारे धाम का नाम सुने होंगे लेकिन सुख का धाम कहीं देखे हैं सुख का धाम का है गोश्वामे तुलसिदा जी महराज बता रहे है सट विकार जित अंतर साधन करके योग साधन करके जिसने अपने अंदर के विकारों को जीत लिया अनग मतलब पाप रहित खुद को कर लिया आकामा मतलब कामनाओं से मुक्त हो गया अचल अर्थात सत्त में जिसकी एक दम निस्ठाइस धीर हो गई सत्त में जिसकी निस्ठाइस धीर हो गई गुर्तेक बाहादू कि गर्दन कड़ गई लेकिन आपने सत्त के साध मुखडे रहे गर्दन जाने दिया सत्त का संग नहीं सोड़ा सुगरात को जहर का प्याला पिना पड़ा पिलिया, सिध्धान से समझोता नहीं किया, महाविड स्वामी गुरू जितने भी संद हुए, कभीर बाहतर कस्नी स्विकार किये, सत्त को नहीं छोड़ा, अचल इसी को करते हैं, अपने सिध्धान पर निष्ठा और सत्त पर जो अचल है, ऐसे संद, जो होते हैं, एक मात्र सुख के धाम होते हैं, उसके पास आकर कहीं आपको सुख मिलेगा, और उनकी बताई हुई योगती से जब आप साधन करने लगेंगे, तो बजन में होता आनंद आनंद, आपके अंदर में आनंद बढ़ने लगेगा, सुख बढ़ने लगेगा, आप बढ़ते बढ़ते एक दिन आप परमानंद को पादेगे, इसलिए ये जो योग है, इसका ज्यान संत बताते हैं, और बहुत कथी नहीं है, राजी, आप लोग सुने होंगे योग मह योगी, राज मह राजा, जोग मह जोगी, तप मह तपे सुर्गिरत मह भोगी, ध्याय ध्याय बढ़ता सुख पावा, नानक तिस पुरुका किन अंत न पाव, नानक सत गुरु भे पैनन दिया, अब पीछे होएं मुक्ति, यह साहज योग है, राज योग है, स्रेफ्ट योग है, और सब से होने वाला योग है, तो इसलिए गुरु महराज कहते हैं, आप को परमात्मा को पाने का साधन है ये योग, इसका ज्यान आपको हो जाए, तो आपका कल्यान हो जा भी दिको योगी, ज्यानी भ्योपी मतो दिकाह, कर्मी भ्यस्च दिको योगी, तस्मात योगी भवार्जुन, भगवान कृष्ट कहते हैं, बड़े से बड़े तप करने वाले तपस्वी, तपेद्व सहस्रानी एक पादिस्तितो नरह, एक पैर पर खड़ा होकर कोई एक ह हजार वर्ष कोई तप किया, खड़ा होकर, एक पैर पर, और कोई अपने व्रिती को एक शंसो सुमना ध्यान, अन्ता प्रकास पाने के लिए द्रिष्टी की युगलधारों को एक करने का अभ्यास किया है कि उस तपस्वी से ये योगी स्रिष्ट है, बड़े बड़े तप रवन गर्दन् कात करके भगवान को चड़ा दिया असा तपस्वीय दिए मिलिंग नेकिन रावन का क्या अ क्या ह focus ये देख shapes बालमिकी रमायन में बालमिकी जी ने रावण के बार में बहुत लिखा है ऐसे कामी पूरुष थे रावण कि जिसका वर्णन नहीं कर सकते हम इसमझे तब के साथ था भसमा सुर का ऐसा तब कि भगवान सुर को प्रतिच करके वर्दान क्या मांगा जिसके सिर पर हाथ रख डे वो जलकर भसम हो नहीं। है दूसरे का नास करने के बाद कौन सोचेगा जो पिर मौण सोचेगा आएसा उसने क्यों सोचा कि मौने बड़े बाबा मैं भश्legen कर देशे कि परवती को हुई काम विकार से पूरा सिक आरो चुका का बसम कर से तो बड़े बड़े नितिकं़ करें भी बहुटार Boss योग की साधना करोगे सत गुरु सत गुरु नितिक कुकारत शीजत पाप समोहरे जैसे गुरु के दीवे मंत्र को आप जपना सुरू कर देते हैं आपके अंदर के विकार हटते चले जाते हैं गुरु नानक देव करते हैं मूत पलीती कपड़ा होई दे साबुन ले ये सोधोई भरिय मति पापा के संग सोधोवे नावे के रंग गुरु नानक करते हैं जैसे आपका कपड़ा गंदा हो जाता है तो साबुन सरफ मार करके उसको साथ करते हो उसी तरह जैसे आपके अंद में शुरू हो जाते हैं मान शुरूप यह मैं धारत काम कुरोध मदलोब दहें जब इस्ट का रूप सद्गुरु का रूप आप अपने हिर्दय में बसाते हैं तो आपके अंदर से विकार और घटते चले जाते हैं और जब अनता प्रकास के लिए द्रिष्टी योग की साधना करते हैं और अनता प्रकास प्राप्त करके एक अवस्ता प्राप्त कर लेते हैं प्रकास मंदल की तो करते हैं आपके सारे विकार नश्ट हो जाते हैं है कि तो तपस्मियों से यह योगी स्रिष्ट है ज्यानी ब्योंकी मतोधिका और केवल साश्त्रों को जानने वाले ज्यानियों से यह योगी स्रिष्ट होते ciao आपको याद आपको यह जानत को समस्त धर्म घरंथों का ज्ञान भले आपको हो जाए लेकिन अगर आप थियान नहीं करते युद नहीं करते तो आपके यह ग्यान कोई अर्थ मेरत कि अपरे योग वासिष्ट में भगवान राम से मरसिव शिफट्ट म्रत्यु इसे ही व्यर्थ हो जाते हैं उसका तर्फ छोड़ देते हैं cushion पंखुगाने पर पक्षी के बच्चे अपने पुर्व माता पिता के गोशले का ध्याक कर देते हैं अर्था तो वो ग्यान उसके काम नहीं आता अधित्यों चत्रों वेदान बहुत सास्त्रानी नेकसा अब्रमुतत्वम नजानाति दर्विपाक्रसं यथा ऐसे ज्ञानी उस अगर इतना ग्यान तो सब को होना ही चाहिए कि इस्वर का स्वरूप क्या है रामकृष परमस कहते थे अगर किसी को समझाना हो ना तो बहुत धर्म सास्त्रों की जरुद पढ़ती है तर्ग देदे कर समझाने के लिए लेकिन अपने कल्यान के लिए जैसे आत्म हत्या करने के लिए एक बिलेद काफी होता है एक रसी काफी होती है वेसे आत्म कल्यान के लिए गुरू की बताई हुई योग का ग्यान काफी होता है अगर शिस गुरु का आधर करे ज्ञान का और उसको अपने जीबन में उतार ले बले वेद पुरान वो नहीं जानता फिर भी उसका परम कल्यान सोड़े हिस्चित है तो इसलिए कहा कि धर्म सास्त्र बहुत याद है लेकिन अगर सद्गुरु के सद्य युक्ति से योग साधन नहीं करते तो वो करते हैं ऐसे ज्ञानियों से ही योगी बहुत सरिष्ट होते हैं कर्मी भैस्चा धिको योगी बहुत तरह के कर्मकांड जो होते हैं यग जो होते हैं रुद्र महायग विश्मू महायग बहुत तरह के यग हैं इन यग्यों के फलस्वरूप स्वर्ग का संस्कार मिलता है पुन्ष स्वर्ग मिलता है लेकिन पुन्षीन होने पर फिर संसार चक्र मिलता है लेकिन इस उन कर्मकांड योगी बहुत सरेष्ट होते हैं क्यों कि भगवान करते हैं इस योग के आरंभ का नास नहीं होता इस योग का जिसने आरंभ कर दिया जो नितने मित बैठ करके ध्यान करते हैं इसका फल क्या होता है इसका थोड़ा थोड़ा अभ्यास भी महाभय उसका कांड के यगि का पल्स का संस्कार स्वर्ग मिले जाएगा पुन्षीन होगा चिने पुने मर्तलों के विसंती फिर यह आप कहा कहा जाएंगे कुण कुण कुछोनी में पता नहीं लेकिन इस योग के आरंभ का कोई नास नहीं होगा एक बार आरंभ कर देंगे तो आपको मर्णो परांध फिर यह मनुस्तरीदी मिलेगा और जब तक आप परंपत तक नहीं पहुंच जाएंगे इसका सं सास्त्र ग्नियानी हो चाहे तब तप पश्य करने वाला ओ और चाहे बहुत बड़े-बड़े यग का कोई करने वाला हो है अरजुन इन सभीयों में सभी से जो योगी होते हैं जो बैठ करके ध्यान साधन करते हैं सब से स्थ्रिष्ट होते हैं इस से विकार दमन होता है मोक संतों ने इसको अप्रचार किया है और कहा है कि आप सब कोई कर सकते हो बस कान पान को पवित्र रख करके संसार के काम धंदों को कड़ते हुए आप समय निकाल करके इस साधना को किजिए गुरुमाराज कहते हैं भाई योग हिर्दे बृत केंद्र बिंदु जो चम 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 के नजर जोड़ी धसी ताही में धुनी सुनी पावे जब आप द्रिष्टी योगल धारों को आपस में जोड़ दोगे एक द्रिष्टी करिसमसर बाई दाए द्रिष्टी की धारें जब अंदर में मिल जाएगी तो इड़ा और पिंगला का जैसे संगम होगा तो सुमना में अंता प्रकास हो जाएगा वह हो आते यह बहुत सहाज है बस अराम से बैठीये और कीजिये प्रकास होगा धुन शुनो गये और धुन सुरब सब्द की करे कमाई निजहः जावेना अनिजः हर में निजहः को पावे अति व herumशार बस इतना ही है बैठीये सुबह साम समय निकालिए ध्यान साधना किजिए तो यह द्रिष्टी आपको खोलनी है गुरु यही करते हैं सुमिरत दिवी द्रिष्टी यह होती और अंत में आत्म द्रिष्टी होती है यह मूल ज्ञान है यह हमारे धर्म साथ्ट का ज्ञान है संत के स्रण में आएंगे तो ज्ञान आपको मिलेगा अपने धर्म में निष्ठा होगी दिड़ होगे और दोरम असुस करोगे कि हमने इस वेदिक धर्म के अनुए आई हैं जिसके ज्ञान के बाद जाके कोई कुछ गह नहीं सकता है और नहीं तो आपको अपने धर्म में लोग बनेगा तो बस ऐसे ही जो ज्ञान है इसको हम लोग संतमत के मंच से सुनाते रहते हैं उसका प्रचार प्रसार करते हैं ज्ञान योग भक्ती इस्वर भक्ती सार भक्ती आपका सार भक्ती करो हो असार भक्ती करी भ्रमत जगत रही भक्तिस्रम निष्भलो तो भक्ति उसन्तमट पर बहुत कि बड़े उच्छ जगापे जाके माराज के जयान को फेलाया है28 कि तन की सवा की पर चीवन जीवन का उतार सवा की उसाद हैं कि ऊतार करों आज है तो तीनों तरह ॹी सेवा सद्गूरुमाराज की पर्जानियों कर से वह स्वास्था में बोभर पोचे जहा हम लोगों के स्धामनी आज हैं करे जितना बी के बारें मेंकी महिमा को खतम ने कर सकते हैं मैं उनके चरणों में नमन कड़ता हूँ। और उन से प्राथना कड़ता हूं कि हम लोग प्रेवी आप सब के उपर वेनकी कृपा दृष्टी हो और हम लोग भी गुरु महराय आपकी कृपा से अपने अध्यात्मिक पुन्नत्ती कर सकें आप लोग का सुब हो मंगल हो मैं तेर धंकर वाओ इनके बड़े भाई स्याम सुन्दर वाओ तेर धार्द वाओ गुड़ द सद्गुरु के ज्यान को कहने का अबसर दिया सबका सुब हो सबका मंगल हो इसी सुब कामनाओं के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं स्रे सद्गुरु महराय आज कीज़ है